आपके पास ईडी है, ईडी को कहिए मनी लॉन्ड्रिंग के पैसों की जांच करे, बताए कि मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, उसके बाद आप उसको पकड़कर अंदर करते तो बात समझ में आती। बिना किसी प्रूफ के आप उसके ऊपर जो मर्जी आरोप लगा रहे हैं। कोई कह रहा है कि उसके बच्चे बाहर पढ़ते हैं, कौन बच्चा उसका बाहर पढ़ता है? उसकी तीन तीन दुकानें हैं लोअर बाजार में, उसके पास इतना पैसा है, उसका अपना घर है, उसकी अपनी दुकानें हैं, उसके पास अपना रोजगार है, उसके बावजूद वो तीसरे लोगों के जाकर गरीबों को खाना बांट रहा है, तो आपको तकलीफ है? आप जो काम नहीं कर सकते कम से कम दूसरों को करने दीजिए। आप एक भी पैसा अगर आपने दिया है हिसाब मांगिए, लेकिन आपने चवन्नी भी नहीं दी और आप हिसाब मांग रहे हैं। ऐसे लोगों को तो जूते मारने चाहिए पकड़ के, जो इस तरह की घटिया बातें करते हैं, जो इस तरह से दूसरों को बदनाम करने की कोशिश करते हैं, जो इस तरह के लंगरों को बंद करवाते हैं। क्या आज किस, आज तक किसी की हिम्मत हुई कि दरबार साहब के लंगर को बंद करवा के देखें? वहां बीजेपी की सरकारें भी रही, कांग्रेस की सरकारें भी रही, सेंटर में भी बीजेपी कांग्रेस सबकी सरकारें रही, क्या किसी ने चेक करवाया? किसी को कोई जरूरत नहीं पड़ी। पूरे देश में, पूरे देश में जितने भी गुरुद्वारे हैं सब में फ्री लंगर चलता है, फ्री रहने की इजाजत मिलती है, कोई नहीं पूछता कि कहां से पैसा आ रहा है। और यहां एक कोई नेक काम कर रहा है तो आप उसके ऊपर एलिगेशन लगा रहे हैं। आपको शर्म आनी चाहिए दूसरे पर एलिगेशन लगाते हुए, वो भी तब जब आपकी अपनी सरकार है। इसका मतलब आपकी सरकार निकम्मी है जो उसके ऊपर पिछले सात साल में जांच नहीं कर पाई कि उसके पास पैसा कहां से आ रहा है। क्या वो भाग गया था? क्या मेहुल चौकसी है वो? क्या माल्या है जो भाग गया यहां से? हॉस्पिटल में पड़ा हुआ है, उसको कभी भी उठा के ले आओ और उससे हिसाब मांग लो, पैसे पैसे का हिसाब वो दे देगा, पैसे पैसे का हिसाब देगा। अगर किसी ने चेक से उसको पेमेंट की है, उसकी रसीद वापस आती है उसको, और चेक की पेमेंट जो हुई है वो तो वैसे भी व्हाइट में आती है। तो बताइए कि कहां से क्या चोरी हो रहा था, किसी ने क्या चोरी कर ली? चोरी तो आपने की है जो गरीब के मुंह से निवाला छीना है। आप कुत्ते की मौत मरेंगे जिन्होंने ये घिनौना काम किया है। कुत्ते की मौत, देखना आप सब लोग गवाह हैं, जिन्होंने भी गरीब का निवाला छीना है कुत्ते की मौत मरेंगे, ये लिख कर ले लीजिएगा, चाहे कोई भी है उसमें।